हनुमान जी की अविरल भक्ति से जहां एक और मन को शांति मिलती है, तो वहीं दूसरी ओर सकारात्मकता का भी संचार होता है। हनुमान जी के कई चमत्कारिक मंदिर हमारे देश में मौजूद हैं। ऐसे ही एक चमत्कारिक हनुमान मंदिर सिवनी मालवा तहसील की बॉर्डर पर बसे गांव तारमखेड़ा स्थित सिद्ध हनुमान मंदिर है, जहां भक्तों की हर मनोकामना पूर्ण होती है। ग्रामीणों के अनुसार बरसों पहले बोरदा के किसी सूबेदार ने ग्राम तारमखेड़ा से हनुमान जी की तीन प्रतिमाएं ले जाने का प्रयास किया था। दो प्रतिमाएं तो वो ले गए जो कुछ दूरी तक गई, लेकिन तीसरी प्रतिमा को बोदा गाड़ी और साकलों से बांधकर ले जाने का लाख प्रयास किया गया, लेकिन प्रतिमा को कोई हिला भी नहीं पाया। तब से हनुमान जी की प्रतिमा यहीं पर है। पहले श्रद्धालुओं ने यहाँ छोटा मंदिर बनाया था, लेकिन लगभग पंद्रह सोलह साल पहले विशाल मंदिर बनाया गया है, जहां प्रति शनिवार और मंगलवार को बैतूल के साथ ही नर्मदापुरम जिले से सैकड़ों श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। मंदिर के समीप ही पहाड़ी के नीचे और गांव में एक अन्य स्थान पर जल धाराएं चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन अविरल बह रही है। ये जल कहां से आ रहा है, ये आज तक रहस्य बना हुआ है। यहाँ पहुंचने वाले श्रद्धालु इसे हनुमान जी का चमत्कार मानकर इस जल से स्नान करते हैं। बुजुर्ग बताते हैं कि बरसों तारमखेड़ा के जंगल में तीन हनुमान जी की मूर्ति रखी हुई थी, जिसे बोरदा के सूबेदार ने उनके क्षेत्र में ले जाने का प्रयास किया। मूर्ति को बोदा गाड़ी से बोरदा ले जाना था। सूबेदार ने एक प्रतिमा बोदा गाड़ी में रखकर तारमखेड़ा से ले गए, जो तारमखेड़ा से लगभग सात किलोमीटर दूर सिवनी मालवा तहसील के ग्राम सातपुरा तक गई। वहीं दूसरी प्रतिमा नर्मदापुरम जिले के ही सुक्तबा तक जा पाई। उसके आगे नहीं बढ़ने पर उन्हें वहीं स्थापित कर दिया गया। सूबेदार और उसके कर्मचारी तीसरी प्रतिमा लेने तारमखेड़ा आए, लेकिन तमाम प्रयासों के बाद भी वे प्रतिमा को हिला तक नहीं पाए। इस दौरान साकल से बांधने और बोदा गाड़ी से खींचने के बाद भी जब प्रतिमा नहीं हिली तो वे प्रतिमा वहीं छोड़कर चले गए। मंदिर में हनुमान जी की पूजा करने वाले ग्राम तारमखेड़ा निवासी कैलाश पप्पू इके ने बताया कि कई साल पहले ग्रामीणों ने प्रतिमा के पास छोटा मंदिर बनाया था। उस समय प्रतिमा से मंदिर की छत बहुत दूर थी, लेकिन हनुमान जी की प्रतिमा अपने आप बढ़ने लगी। लगभग पंद्रह सोलह साल पहले हनुमान जी की प्रतिमा मंदिर की छत तक पहुंच गई। तब आसपास के गांव के श्रद्धालुओं और ग्रामवासियों ने मिलकर विशाल मंदिर बनवाया।
गांव के बाहर जंगल किनारे बने इस मंदिर में प्रति शनिवार और मंगलवार को बैतूल और नर्मदापुरम जिले के सैकड़ों श्रद्धालु दद्दा के दर्शन करने आते हैं। यहाँ आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रही है। तारमखेड़ा हनुमान मंदिर के साइड में पहाड़ी से नीचे चौबीस घंटे तीन सौ पैंसठ दिन अविरल जलधारा बहती है। यहाँ पहाड़ी से आने वाले जल के पास ग्रामीणों ने एक सीमेंट की टंकी बनाकर पाइप लगा दिया है, जिससे पूरे समय पानी बहता है। इसके साथ ही मंदिर में लगभग पाँच सौ मीटर दूर प्लेन स्थान पर भी एक कुंड बना है, जहाँ से पूरे समय पानी बहता है। कुंड के पास किसी भी प्रकार का जल स्रोत नहीं है। इसके बावजूद लगातार पानी आना किसी चमत्कार से कम नहीं है। ग्राम तारमखेड़ा निवासी बताते हैं कि यह पानी कहां से आता है किसी को नहीं पता है। हम तो इसे हनुमान जी का चमत्कार मानते हैं। इस पानी को एक बड़े गड्ढे में जमा कर आसपास के खेतों में इंजन से पानी ले जाया जाता है। लगातार इंजन चलने के बावजूद यहाँ कभी पानी खत्म नहीं होता है। गांव की महिलाओं ने बताया कि यहाँ से निकलने वाला जल इतना साफ है कि सभी ग्रामीण यही जल पीते हैं। ग्राम तारमखेड़ा में प्रति शनिवार और मंगलवार को श्रद्धालुओं की भीड़ लग जाती है। यहाँ आसपास के गांव के साथ ही मलाजपुर, चिचोली, पाडर, भौरा, शाहपुर, नर्मदापुरम जिले के सुक्ताबा, केसला, इटारसी, सिवनी मालवा सहित अन्य स्थानों से श्रद्धालु तारमखेड़ा मंदिर पहुंचते हैं, जहां पवित्र जलधारा में स्नान करने के बाद हनुमान जी की पूजा करते हैं। रमणीक स्थान पर मंदिर होने से कई लोग परिवार सहित आकर पिकनिक भी मनाते हैं। वहीं मनोकामना पूरी होने पर हलवा, खिचड़ी आदि का भंडारा भी करवाते हैं।
पंडित जी, हनुमान जी का बहुत ही सिद्ध स्थान है, क्या है इस मंदिर का इतिहास?
इसका ये लगभग तीन सौ साल पुरानी मूर्ति बताई जाती है। जैसे हाँ, एक भूता दादा है बुजुर्ग आदमी गांव में, एक डोडिया को में एक बुजुर्ग गौलान है। इनके माध्यम से बताया गया है कि ये लगभग तीन सौ साल पुरानी मूर्ति और स्वयंभू मूर्ति है। मतलब पहले यहाँ बहुत जंगल था, रायमुनिया थी, तो तीन मूर्तियाँ थी। तो एक मूर्ति उठ के चले गई सातपुरा, एक चले गई सुक्तवा, और ये मूर्ति उठी नहीं किसी से, तो बोदा गाड़ी से उठाया गया, बोदा गाड़ी से भी नहीं उठी तो छोड़ के यहीं चले गए। फिर पांच लोगों ने हनुमान जी का नाम लेकर उसको झाड़ से टिका दिया। जब से वो मूर्ति यहीं है।
वर्ष में कोई ऐसा विशेष दिन जब यहाँ विशेष पूजा की जाती हो?
हाँ, इसमें ये साल में एक बार यज्ञ होता है। ये इक्कीसवां यज्ञ हुआ, मई में हुआ था। हर साल यज्ञ होता है, इक्कीस वर्ष हो गए यज्ञ में।
एक यज्ञ कोरोना में नहीं हुआ बस, बाकी पूरे इक्कीस यज्ञ उसके कंप्लीट हो चुके हैं।
हम देख रहे हैं कि मंदिर के पास ही एक संत जी की भी मूर्ति की स्थापना है, तो इनका क्या इतिहास है?
हाँ, ये अभी रामदास जी महाराज है, ये सन दो हज़ार दो में आए थे, जब यहाँ एक छोटा सा मंदिर था और कुछ नहीं था। फिर उन्होंने पैदल घूम घूम के चारों तरफ लोगों को जोड़ा, ये मंदिर को बनाया। यहाँ यज्ञ की प्रथम प्रथा दो हज़ार तीन से चालू की, मंगलवार शनिवार भंडारा चालू किया, प्रथा आज तक चली आ रही है।
ये मंदिर नर्मदापुरम जिले की अंदर आता है या बैतूल जिले की?
ये बैतूल जिले में आता है, लेकिन यही सामने जो पहाड़ दिख रहा है ये नर्मदापुरम में आता है, मतलब बॉर्डर पे है, होशंगाबाद और बैतूल की बॉर्डर पे।
कोई विशेष प्रसाद जो इस मंदिर में चढ़ता हो?
गुड़ चना हनुमान जी को चढ़ता है, बस वही चढ़ता है, और लड्डू चढ़ते हैं।
हमने सुना है कि इस मंदिर में दर्शन करने से कोई स्वास्थ्य लाभ भी होता है।
हाँ, लखवे वाले आते हैं तो परिक्रमा लगाते हैं तो उनका लखवा ठीक हो जाता है। आठ दस दिन रुकते हैं, रोज प्रतिदिन परिक्रमा लगाते हैं, लोगों की मन्नतें पूरी हो जाती है। सिद्ध हनुमान जी का स्थान है।